Hello everyone, this is Pawan Sharma and guys, let's talk about the intraday stock for 2nd of August in this video. Video में आगे बढ़ने से पहले एक जुलाई के स्टार्टिंग में मैंने आपके लिए एक एक्सेल शीट लेकर आया था। उस एक्सेल शीट में हमने ये देखा था कि हमने कौन कौन से ट्रेड लिए थे और उसमें क्या क्या हमारा स्टेटस है। परफॉर्मेंस रिपोर्ट के नाम से जो मैंने आपको दिखा रहा था, आज वही एक्सेल शीट कंप्लीट हो गई because जुलाई का मंथ एंड हो चुका है। इस एक्सेल शीट में हमारे टोटल नंबर ऑफ ट्रेड्स हैं 80, जिसमें हमारे फर्स्ट टारगेट हिट हुए 16, सेकंड टारगेट हिट हुए 20 और 20 में 5 वो टारगेट्स थे जो हमारे सेवेंटी नाइन, सिक्सटी पॉइंट्स ऊपर थे, मतलब ह्यूज प्रॉफिट जिनको आप कह सकते हैं। दो हमारे स्टॉप लॉस हिट हुए और उसमें से 24 नो ट्रेड हुए। देखिए ये जो दो चीजें इस पे ध्यान दीजिएगा, एक तो 24 एक स्टॉप लॉस हिट, क्योंकि ये तो पार्ट है, इसके लिए तो हम ट्रेड करते ही हैं कि कभी हमारा बड़ा प्रॉफिट होगा, कभी हमें फर्स्ट टारगेट पे भी एग्जिट मिलेगा। लेकिन याद रखिएगा, अगर मैं आपको 80 ट्रेड्स देता हूं एक महीने में तो हर ट्रेड में आप एंटर नहीं कर सकते। कभी कभी we have to say no trade also, और जब आपको आपकी कंफर्मेशन, आपके लेवल्स क्लियर दिखें तभी आप ट्रेड लेंगे। उससे क्या होता है, आपकी प्रोबेबिलिटी कम हो गई। तो ऑलमोस्ट आपने कितने पे ट्रेड किया है, आपने जो है 56 पे ट्रेड किया है। 56 आपके टोटल ट्रेड थे, जिसमें से दो एसएल हिट हुए। अगर मैं आपको कल 100 ट्रेड्स देता हूं, जैसे आपने देखा होगा कुछ टाइम से मैं टेलीग्राम चैनल पे पोस्ट नहीं कर रहा, I just want to show you कि आपको लगता है कि बहुत ज्यादा स्टॉप लॉस हिट होते हैं जब हम आप टेलीग्राम पे ट्रेड करते हैं। आपको याद रखना पड़ेगा कि नंबर ऑफ ट्रेड्स जब कम रहेंगे तो स्टॉप लॉस भी कम रहेंगे, नंबर ऑफ ट्रेड्स बढ़ेंगे तो ऑब्वियसली आपके जो है स्टॉप लॉस भी उसी के अकॉर्डिंगली बढ़ेंगे। ऐसा नहीं होता कि आप नंबर ऑफ ट्रेड्स 100 200 लें लेकिन स्टॉप लॉस सेकंड के सेकंड रहे। लेकिन हम याद क्या रखते हैं, सिर्फ हमारे एसएल हिट। क्यों? क्योंकि हम उनको मैनेज नहीं करते, रिस्क मैनेज नहीं करते। तो please understand, when you have more trades तो आपकी एक्यूरेसी भी और आपकी जो एफिशिएंसी भी है वो नंबर ऑफ ट्रेड से इवेल्युएट किया जाता है, not by SL hit. तो make sure when you grow with the market, when you start taking more trade, तो नंबर ऑफ ट्रेड्स के साथ में आपके स्टॉप लॉस हिट भी बढ़ेंगे, लेकिन आपका रिस्क मैनेजमेंट ही ऐसी चीज है जो आपको वहां से बचाएगा। पॉइंट नंबर 2, जबरदस्ती ट्रेड मत लीजिए। जब ट्रेड आपके लेवल पे हो, जब ट्रेड आपको क्लियर दिखाई दे तभी ट्रेड लें। छोटा कमाएं, चाहे फर्स्ट टारगेट पे एग्जिट कर जाएं, फर्स्ट टारगेट के अकॉर्डिंगली आप ट्रेड लें, लेकिन जब ट्रेड आपको कहता है कि एग्जिट, तो immediately exit, work like a robot. वहां पे ये मत सोचिएगा कि नहीं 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 मैंने एंटर कर लिया तो अब क्या होगा, मैं एग्जिट नहीं करूंगा तो मेरा जो है ब्रोकरेज चला जाएगा और होप में मत बैठेगा कि रिकवर हो जाएगा। नहीं, एग्जिट मीन्स एग्जिट। अगर कहता हूं कि यहां से अगर आपका जो है स्टॉप लॉस होने वाला है या स्टॉप लॉस में आने वाला है तो तुरंत एग्जिट कर जाइए। कभी कभी एक पॉइंट पे एग्जिट करते हैं, कभी हम दो पॉइंट पे एग्जिट करते हैं। अभी रिसेंटली मैंने आपको 60 पैसे पे एग्जिट कराया।
बाद में चाहे वो जाके हिट करे, लेकिन उस टाइम आपके टेक्निकल्स आपसे बात कर रहे हैं कि exit, so exit. So work like a professional trader. और इन चीजों को ध्यान रखिएगा कि नंबर ऑफ ट्रेड्स के साथ में आपके एफिशिएंसी, एक्यूरेसी हर चीज चेंज होती है, स्टॉप लॉस कभी भी सेम नहीं रहते, उसके साथ में ग्रो करते हैं। So that's what we are, so we are ending here July. अब यही रिपोर्ट हम अगस्त एंड में चेक करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं निफ्टी क्या कह रहा है हमसे। निफ्टी में हमारे पास में फिर से सिचुएशन वही आ गई है, 20 डीएमए का गेम ऑन है, कभी उसके ऊपर है कभी उसके नीचे आ गया, फिर दोबारा कल क्लोज करने की कोशिश की, वापस से एक अच्छी मूव ली, लेकिन वापस से नीचे आके जो है इसने क्लोज किया। क्या हुआ है फ्रॉम लास्ट लास्ट वीक में, लास्ट वीक में चाइना की जो टेक कंपनीज हैं, रियल्टी स्टेट्स हैं, उसमें काफी उथल पुथल हुआ है। माना जा रहा है कि चाइनीज का जो सीपीसी गवर्नमेंट है, कम्युनिस्ट पार्टी जो गवर्नमेंट है, वो चाहती है कि चाइना की पॉपुलेशन दोबारा बढ़े, क्योंकि वहां पे जो है कॉस्ट ऑफ लिविंग बहुत ज्यादा हो गई है, तो कोई भी नहीं चाहता कि उसके दो बच्चे हों या उसके परिवार में ज्यादा मेंबर्स हों, because cost of living ज्यादा हो गई है। तो उन्होंने कहा कि एड टेक जो एजुकेशन टेक्नोलॉजीज वाले होते हैं उनको कहते हैं कि अपना जो है प्राइसिंग गिराइए ताकि बच्चों को लगे कि पेरेंट्स को लगे कि उनकी एजुकेशन सस्ती हो सकती है। प्लस रियलिटी स्टेट में भी उन्होंने क्रैकडाउन किया है। वो कहते हैं कि हाउस जो है घर रहने के लिए होता है, आप उसे मुनाफा मत कमाइए, आप जबरदस्ती किसी रियल एस्टेट का या किसी बिल्डिंग का प्राइस हाइक मत कीजिए, because that way people do not want have a big family. अगर वो अफोर्डेबल हाउस रहेंगे तो लोग ग्रो करेंगे। सो, देखा जाएगा कि इसका क्या इंपैक्ट होता है, बट इसी वजह से फिलहाल जो चाइना का मार्केट थोड़ा सा रेड में है और उसको सपोर्ट करता हुआ हमारा जो है ग्लोबल मार्केट भी रेड में। इंटरेस्टिंगली लास्ट टाइम जब मैंने मार्केट को देखा था ग्लोबली तो सिर्फ एसजीएक्स निफ्टी को छोड़ के पूरा का पूरा रेड में है। तो देखा जाएगा कि मंडे बड़ा इंटरेस्टिंग रहने वाला है कि कैसे होता है। आने वाली वीक में हमारे जो ऑटो कंपनीज हैं वो अपने नंबर पोस्ट करेंगी, कुछ बड़ी कंपनीज के रिजल्ट्स भी आने वाले जो मैं आपको टेलीग्राम पे पोस्ट कर दूंगा, तो उसके अकॉर्डिंगली मार्केट रिएक्ट करेगा। लेकिन मैं आपसे दो बातें हमेशा कहता हूं। पहली बात कि मार्केट में 80% आपको वेट करना पड़ेगा, 10% आपका जो है बाइंग में निकलता है, 10% आपका होल्ड करके एग्जिट में निकलता है। एक और चीज, seventy time seventy percent of the time market remain range bound in a year. अब आप यहां देख लीजिएगा, इतने लंबे टाइम से मार्केट उसी रेंज में ट्रेड कर रहा है, सिंस जून में मार्केट में एंड हुआ था और अब देखिए उसी रेंज में है। एक रेंज में जून से लेके जुलाई ऑलमोस्ट एंड हो चुका, दो मंथ से आपका मार्केट उसी रेंज में है। इस टाइम पे सिर्फ ऑप्शन ट्रेडर पैसा कमाते हैं, बिकॉज इक्विटी मार्केट या कोई और सेगमेंट ज्यादा ट्रेड नहीं करता है। तो आपको यह भी ध्यान देना पड़ेगा कि आपको किस सेगमेंट में ट्रेड करना चाहिए ताकि आपको उससे अप्रोप्रिएट रिटर्न मिल सके। लेकिन अगर आगे की बात करें, जैसे ये तो हो गया कि रेंज बाउंड है, तो अभी आपके पास में अगला ट्रेड नहीं है, ये बताने का मेरा इसका मोटिव था कि अभी हमारे पास में नियर व्यू नहीं है। एक और चीज ध्यान रखिएगा, आपको हमेशा दो व्यू पे ट्रेड करना है। तो आपको जो करना है short term view. Short term का मतलब होता है कल परसों जो है, कल परसों में हमारे पास 15,800 का रेसिस्टेंस है। मतलब अगर अगले मंडे ट्यूसडे की बात करें, ज्यादा आगे नहीं बात करूंगा, तो फिलहाल हमारे पास 15,800 का स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस है। और अगर मैं अगस्त की बात करता हूं, थोड़ा सा एक मंथ का व्यू लेके चलें, तो 16,000 का हमारे पास स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस है। आइडियली दोनों सिचुएशन ये कह रही है कि मार्केट में अभी फिलहाल काफी रेसिस्टेंस बिल्डअप हो रहा है ऊपर की तरफ, so we can not see a market rising up. लेकिन थोड़ा सा सपोर्ट करता हुआ नीचे की तरफ भी ऐसा है कि कंडीशन बुरी नहीं है। 15,700 पे, सॉरी 700 पे हमारे पास थोड़ा सपोर्ट है जो कि बहुत क्लोज है, और उसके नीचे 15,500 पे फिलहाल मेजर रेसिस्टेंस है। लेकिन 15,500 के बाद अब बिल्ड होता जा रहा है 15,000 पे सपोर्ट। तो 15,700 ब्रेक किया तो we can expect a fall till 15,500, और अगर वो ब्रेक हुआ, अब मेरा टारगेट 15,200 ना रह के 15,000 हो गया है, बिकॉज उसके बाद में फॉल ज्यादा बड़ा होगा। तो शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म व्यू आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि आपका मार्केट कहां जा रहा है, क्योंकि आपके ट्रेड फिर उसी के अकॉर्डिंगली होने चाहिए। तो ये दोनों ओवरव्यू है। तो अगर आपको कोई भी ट्रेड लेना है तो फिलहाल मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा कि आप कॉल बाय कीजिए। मे बी we may go for with put अगस्त या सितंबर एक्सपायरी को लेकर। लेकिन अगर आपको इंट्राडे करना है, जैसे हम एक दिन लेके एक दिन बाय करते हैं, तो हमें क्या करना चाहिए, लगातार जो है आज की क्लोजिंग है 763 की, 763 क्लोजिंग है, ऊपर की तरफ 15,820 का लेवल है, 800 भी आप ले सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। 820 पे काफी अच्छा रेसिस्टेंस है। अगर ऊपर जाता है तो जैसे मैंने कल भी आपसे कहा था कि 880 का इसके ऊपर उसके स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस है। देखिए ऑलमोस्ट उसके 860 या 865 के आसपास ने वापस से वहीं से डीप डाउन किया। तो आपको यही चीज अभी लेवल सेम रहेंगे कि ऊपर की तरफ 800 के ऊपर आप बाय करेंगे 820 के, तो आपके पास में मान सकते हैं कि 50 पॉइंट का शूटअप आपको मिल जाएगा, वापस से मार्केट 880 तक जा सकती है। जब तक 880 को क्रॉस नहीं करती आपको ट्रेड नहीं लेना है, उसके ऊपर थोड़ा सा स्टे कर जाए तो आप ट्रेड ले सकते हैं। अगर वो फ्राइडे के सेशन की तरह रिएक्ट करती है तो वापस से आप 880 के आसपास उसको सेल भी कर सकते हैं, फिर अच्छा फॉल मिलेगा। जैसे मैंने कहा था कि अगर 880 पे सेल करेंगे, देखिए उसके बाद में ऑलमोस्ट आपके पास में 100 पॉइंट्स के आसपास, 120 पॉइंट के आसपास का फॉल आपको ऊपर से लेकर नीचे तक आया है। So again you have to follow this level. नीचे की तरफ आपके पास सपोर्ट जो है वो 750 का सपोर्ट बन रहा है, लेकिन कुछ टाइम पहले 720 एक काफी अच्छा सपोर्ट था। तो इमीडिएट तो यही हो गया, क्योंकि इतना 13 पॉइंट तो मैं नहीं कहूंगा आपको इसको ट्रेड करने के लिए, तो आप 720 को अगला सपोर्ट मान सकते हैं। तो या तो मार्केट यहां से अगर रेसिस्टेंस फेस करेगी तो यहां गिरेगी, इसके ऊपर ब्रेक किया तो यहाँ तक जा सकती है आराम से, यहाँ पर रेसिस्टेंस फेस करेगी तो पहला टारगेट और दूसरा टारगेट। लेकिन अगर इसने यहीं पर सपोर्ट लिया तो maybe you might see a good rise also. बस थोड़ी देर वहां ट्रेड करे और वहीं से फिर अगला टारगेट हमारा पहला ये रहेगा, उसके बाद का ये रहेगा। सो दैट्स इन निफ्टी। बात करें अगर बैंक निफ्टी के बारे में, बैंक निफ्टी में एक बड़ा इंटरेस्टिंग पैटर्न बना है, अगर आप यहां से देखेंगे, ठीक है, ये पैटर्न है जिसमें हमारे पास में इस टाइम वापस से एक रेंज बनती जा रही है। इसको डायमंड पैटर्न भी कहते हैं। अगर ये इस रेंज पे चला जाता है या इस रेंज पे चला जाता है, दोनों रेंज हमारे लिए इक्वल है। इसको क्या करना है कि अगर ये रेंज ऐसे आती है और ये निकल के आएगी समवेयर क्लोज टू 650 से लेके 700 के आसपास, तो अगर बैंक निफ्टी इस रेंज के ब्रेक कर देता है और वहां थोड़ी देर स्टे कर जाता है, थोड़ी देर का मतलब मेरा होता है 10 मिनट्स, अगर उसके ऊपर ट्रेड करके वहां पे स्टे कर जाता है 10 मिनट्स के लिए तो हमारे लिए बाय इनिशिएट होगा, यहीं पे रेसिस्टेंस फेस करेगा तो सेल इनिशिएट होगा। सिमिलरली नीचे की तरफ हमारे पास में 34,500 होता है, आप वॉलेटिलिटी के लिए 50 पॉइंट और छोड़ दिए तो 34,450 के नीचे आप इसको सेल करेंगे, या फिर यहीं पे वो सपोर्ट लेगा और सपोर्ट के बाद में आप जो है इसको यहीं पे बाय भी कर सकते हैं, तो ऊपर का टारगेट हमारे लिए रहेगा। और अगर इसने इसको ब्रेक किया, यहीं पे रेसिस्टेंस फेस किया और थोड़ी सी नीचे रुका तो हम सेल करेंगे। अगर जैसे हम बात कर रहे थे निफ्टी के बारे में शॉर्ट टर्म और बिग टर्म, इसमें जो है अभी हमारे पास 34,000 का एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है और 36,000 का रेसिस्टेंस है। उसके नीचे हमारे पास 35,500 का नया रेसिस्टेंस बनता जा रहा है। अभी स्ट्रॉन्ग नहीं है बट नया बिल्ड हो रहा है, इसका मतलब और नीचे मार्केट का रेसिस्टेंस शिफ्ट हो रहा है। तो अगर आपको कोई स्ट्रेटजी बनानी हो या कुछ आपको कोई ट्रेड लेना हो ये सोच के कि अभी आपके पास में बाय बनेगा सेल बनेगा, तो मेरा मानना ये है कि 35,500 तक कोई बाय मत कीजिएगा, उसको ब्रेक करने दीजिएगा, तभी आपके लिए नया बाय इनिशिएट होगा। और 34,000 के नीचे आप उसको सेल कर सकते हैं, लेकिन जब कंफर्म हो जाए, अदरवाइज जब जितना नीचे जाएगा आपके लिए बाय ऑन फॉल आएगा और सेल ऑन राइज ऊपर बनेगा अगर ऊपर की तरफ जाएगा। अभी दे वेट करते हैं कि मार्केट क्या रंग लेकर आती है and we have to move according to that. So यही लेवल जो मैं आपको यहाँ समझाया है नीचे प्रोवाइड कर रहा हूँ। In recap, our first pick was Dabur. In Dabur our buy was 590. So if you leave the first three candles, after that it created a good support around here and then it hit our second target on the buy side. Then our second pick was Havells. If you remove the first three candles, and there our buy was 1185, and from th-, there it hit our first target on the buy side. Then we have Concor. After a gap up opening, it never even came to our buy side. So because of gap up, no trade in Concor. Then we have Tata Motors. In Tata Motors, I told you that the moment it will, uh, break 295, that it will run for the target of 300. So it hit our first target on the buy side. Stock selection में हमारा पहला पिक रहेगा SBI. Reason, SBI इसी रेंज में ट्रेड कर रहा था काफी लंबे टाइम से, जो प्लेस किया गया समवेयर क्लोज टू 430।
ये रेंज पे इसने ब्रेकआउट किया, जो आप ये बड़ी कैंडल देख भी रहे हैं, लेकिन कल उसी रेंज पे आके वापस इसने सपोर्ट ले लिया। अब ट्रेड कैसे बनेगा कि अगर इसने बाउंस करना है तो इसी रेंज पे 430 को बिना ब्रेक किए यहीं से बाउंस करना है और साथ में राइज करेगा तो इतना ही टारगेट हमारा ऊपर के लिए बनेगा। तो ये हो गया हमारा फर्स्ट ट्रेड। अदरवाइज वो फ्लैट ओपन करता है तो हम क्या करेंगे, आज की क्लोजिंग है 431 की, 432 की, तो हम 435 के ऊपर इसको बाय कर सकते हैं। लेकिन अगर उसने इस रेंज को ब्रेक कर दिया तो अगला टारगेट इस रेंज का लो रहेगा जो प्लेस किया गया समय क्लोज टू 420। तो दोनों साइड में अगर आप देखेंगे तो हमारे पास इक्वल अपॉर्चुनिटी इन एसबीआई और यही रीजन भी है पिक करने का। अगला ट्रेड है हमारे पास टाटा स्टील। टाटा स्टील में लास्ट वीक में because of the China new metal policy काफी स्टील सेक्टर ने राइज किया था, लेकिन अब इतने राइज के बाद थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग भी आती है और ये साइन जो है फिलहाल वो प्रॉफिट बुकिंग का है। कैंडल पैटर्न की बात करें तो उसको कहते हैं बियरिश हरामी पैटर्न कहते हैं। तो बियरिश हरामी पैटर्न क्या करता है, जो उसका लो होता है, जो लास्ट कैंडल का लो होता है वो उसका सपोर्ट होता है। अगर वो उसको ब्रेक कर देता है और थोड़ी देर उसके नीचे रुक जाएगा तो ये माना जाएगा कि जो बियरिश हरामी पैटर्न है वो एक्टिव हो गया है और उसके बाद स्टॉक इतना गिरेगा जितना फर्स्ट कैंडल होती है, एक बड़ा फॉल आता है। अगर उसको अपने आप को होल्ड करना है तो लो के आसपास होल्ड करना है, तो अगर वो वहीं पे होल्ड करके बाउंस बैक करता है तो हमारे लिए बाय लेकर आएगा, उसको ब्रेक कर देता है, थोड़ी देर के नीचे स्टे कर जाएगा तो हमारे लिए सेल लेके आएगा। That's in Tata steel. अगला है हमारे पास में ग्लेनमार्क। लगातार जो है बहुत अच्छी प्रॉफिट बुकिंग आई थी लास्ट वीक फार्मा कंपनी में after the result for doctor Reddy. उसके बाद में लगातार हमारा जो है पूरा पूरा फार्मा सेक्टर नीचे गिरा था। अब उसमें वापस से थोड़ा सा बाइंग देखने को मिली क्योंकि इसमें कोई अंदर नेगेटिव न्यूज तो डेफिनेटली नहीं था, वो तो सिर्फ प्रॉफिट बुकिंग थी। तो प्रॉफिट बुकिंग के बाद में जिस जिसने ऊपर से सेल किया वो री एंटर करेंगे और री एंटर का मुझे ऐसा लग रहा है यहाँ पे अच्छा साइन दिख भी रहा है। अगर ये अपने हाई, जो आज का हाई है that is somewhere close to 612 के आसपास है, अगर अपने हाई के आसपास ने ट्रेड करना शुरू कर दिया तो समझ जाना कि ये ट्रेड इतना ही बड़ा लेके आएगा यहां तक जितना ही हमारा बड़ा कैंडल है और बहुत अच्छा आपको प्रॉफिट मिलेगा। अगर उसको रेसिस्टेंस फेस करना है तो यहीं पे करना है और यहीं पे रेसिस्टेंस फेस होगा तो हमारे लिए अच्छा सेल बनेगा इन ग्लेनमार्क। दोनों कंडीशन में ब्रेकआउट पैटर्न है वैसे तो, अगर वहां रुक गया तो समझ जाना कि 630 या 630 से ऊपर का टारगेट इजीली रहेगा, और अगर उसने रेसिस्टेंस फेस किया तो नीचे जहां से मूवमेंट शुरू हुई है 590 के आसपास फिर उतना फॉल आएगा, माना जाएगा कि प्रॉफिट बुकिंग अभी बाकी है और फिर से स्टॉक और नीचे जाएगा। अगला ट्रेड हमारे पास रहेगा वो है आईजीएल का। आईजीएल में पहले एक स्टॉक ने राइज किया, फिर नीचे गिरा, होल्ड करके वापस से राइज करने की कोशिश कर रहा है और ये जहां पे पहले रेसिस्टेंस था आज वहीं पे आके इसने अपने आप को क्लोज किया है। अगर 560 का जो लेवल है which is the last candle, 560 का रेसिस्टेंस है फिलहाल, तो हमारे लिए ये रेजिस्टेंस ब्रेक करना जरूरी है फॉर राइज। इसको ब्रेक किया, थोड़ी देर यहाँ स्टे किया तो स्टॉक ऊपर की तरफ जाएगा, एटलीस्ट कुछ नहीं थ्री टू फोर परसेंट का राइज हमें देखने को मिल सकता है looking at the momentum in gas companies. लेकिन अगर उसने यहीं पर रेजिस्टेंस फेस किया तो ये फेक ब्रेकआउट माना जाएगा और फेक ब्रेकआउट के बाद में प्रॉफिट बुकिंग भी हमारी बड़ी इंटरेस्टिंग इक्वली आती है। सो दैट्स इन आईजीएल। जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कुछ लिंक्स अवेलेबल है जिनको आप यूज कर सकते हैं और for any kind of training inquiry you can WhatsApp on these number for further information. A disclaimer guys that all these videos which I create for your for education purposes. If you are taking it under my recommendation, do consult with your financial advisor before taking those. Take care, have a nice day.